प्रभु यीशु मसीह के नाम से आप सबको जय मसीह की। मेरे प्रियो, आज की वीडियो में हम बहुत ही मुख्य टॉपिक कवर करेंगे कि चर्च का जो मिशन है, चर्च का मिशन है ना, उसमें चर्च फेल क्यों हो जा रहा है। बहुत से कारण है, टोटल पंद्रह ऐसे मुख्य कारण है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ इस वीडियो में। खैर, अभी ये जो हमारा bible थियोलॉजी का हम लोग का जो एक बुक है, एक सब्जेक्ट है यहाँ मिशन इवेंजलिज्म discipleship, ओके, तो इसका ही ये जो कोर्स है इसी का ये भाग है, तो मैं आप लोगों को ये ज़रूर शेयर करना चाहूँगा। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इम्पोर्टेंट वीडियो होने वाला है ये कि चर्च जो है वो मिशन के काम में फेल क्यों हो जा रहा है, क्यों? इसमें सब चर्च का गलती है। चर्च मतलब कोई घर नहीं, बिल्डिंग नहीं। जब मैं आपसे कहूँ चर्च, तब आप चर्च जब मैं बोलूँगा तो आप, तब आप ये मत सोचना कि चर्च का मतलब एक बिल्डिंग होगा, ईटा ईटा सीमेंट से बनाया हुआ। नहीं, चर्च का मतलब वे लोग जो एक साथ इकट्ठा होते हैं, और bible के हिसाब से चर्च का मतलब भी वही है। खैर, तो पंद्रह ऐसे कारण हैं। वैसे ये बहुत लंबा टॉपिक है, मैं सारे सारा तो आपको अच्छे से समझा तो नहीं पाऊँगा, पूरा तो नहीं पढ़ पाऊँगा, लेकिन जो मुख्य टॉपिक है वो मैं रखूँगा और वो वो मैं समझाऊँगा। टोटल पंद्रह ऐसे कारण हैं। Fifteen reasons the church has failed in missions. पंद्रह ऐसे कारण जिसकी वजह से चर्च जो है, यानी लोगों का समूह जो है चर्च, वो फेल हो जाता है परमेश्वर का मिशन कंप्लीट करने में। मिशन यानी हम कह सकते हैं कि प्रभु का जो लक्ष्य है, मतलब उसे कंप्लीट नहीं कर पा रहा है चर्च। तो पहला ऐसा कारण जिसकी वजह से चर्च जो है वो प्रभु का मिशन पूरा नहीं कर पा रहा है, लक्ष्य पूरा नहीं कर पा रहा है, वो ये है कि by being disobedient to the great commission and disregarding prayer and the ministry of the word. पहले तो चर्च प्रार्थना नहीं करता, ओके, किसके लिए? देखिए, चर्च दूसरे चीज़ों के लिए प्रार्थना करता है, मेरा दुख के लिए, मेरा सुख के लिए, मेरा मिरेकल मनी के लिए, नया घर के लिए, नया कार के लिए, ये सब प्रार्थना तो होता है, लेकिन जो मुख्य चीज़ के लिए कोई प्रार्थना नहीं करता चर्च में, ओके, चर्च प्रार्थना नहीं करता मिलके एक साथ। चर्च मतलब, जब मैं कहूँ चर्च तो फिर से कह रहा हूँ कि जब मैं कहूँ चर्च, चर्च का मतलब ईटा पत्थर का घर नहीं होता है। चर्च मतलब ग्रुप ऑफ पीपल, लोगों का समूह। तो चर्च जो है वो प्रार्थना नहीं करता है सेवाकाई के लिए, ओके, खाली वचन सुनाना, ये खाली प्रचार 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 करना, ये प्रभु का मिशन में आता है। लेकिन जो मुख्य मिशन है, ग्रेट कमीशन है प्रभु का, उसमें चर्च फेल हो जा रहा है। यानी ग्रेट कमीशन मतलब महान आज्ञा प्रभु का क्या है, ओके। चलिए देखते हैं, मत्ती अट्ठाईस सोलह से बीस तक पढ़ेंगे। मैथ्यू मैथ्यू twenty eight sixteen to twenty. और ग्यारह चेले गलील में उस पहाड़ पर गए जिस जिसे यीशु ने उन्हें बताया था और उन्होंने उसके द, उसके दर्शन पाकर उसे प्रणाम किया, पर किसी किसी को संदेह हुआ। यीशु ने उनसे, यीशु ने उनके पास आकर कहा, ध्यान दीजिए कि स्वर्ग और पृथ्वी का सारा अधिकार मुझे दिया गया है, इसीलिए तुम जाकर, ध्यान दीजिए, एकदम ध्यान दीजिए, चर्च क्यों फेल हो रहा है आज, यहाँ पर है उसका, ये ग्रेट कमीशन नहीं मान रहा है, ओके, ये आज्ञा नहीं मान रहा है। वो आज्ञा क्या है? इसलिए इसलिए तुम जाकर सब जातियों के लोगों को चेला बनाओ। देखिए, सबसे पहले चेला बनाओ और उन्हें पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम से बपतिस्मा दो। फिर बप-, पहले चेला बनाना है, फिर बपतिस्मा देना है, और उन्हें सब बातें जो मैंने तुम्हें आज्ञा दी है मानना सिखाओ, और देखो फिर सिखाओ। ओके, तीन चीज़ें, पहले चेला बनाओ, फिर वो जब चेला बन जाएंगे तो ऑब्वियसली वो विश्वास कर लेंगे, तो, तो जब वो विश्वास कर लेंगे तब उन्हें बपतिस्मा दो, और जब वो बपतिस्मा ले चुके होंगे तब उन्हें जो आज्ञा आज्ञाएं यीशु ने हमें मानना सिखाई है, मानने को कहा है, वो भी उन्हें सिखाना है। तो तीन चीज़ें हैं, हाँ? और देखो मैं जगत के अंत तक तुम्हारे स-, मतलब सदैव तुम्हारे संग हूँ। तो ये bible का वचन है, मैं नहीं बोल रहा, मैं नहीं बोल रहा, bible खुद यानी परमेश्वर खुद कह रहे हैं bible में, bible के द्वारा कि चर्च आज बहुत बहुत से चर्च में दे, मैंने देखा है खुद अपने आंखों से और कि वो क्या करते हैं, हाँ संडे सर्विस करते हैं, वेडनेसडे सर्विस करते हैं, फ्राइडे सर्विस करते हैं, और प्रार्थना भी होता है। लेकिन वो जो प्रार्थना है वो किसके लिए होता है? मिरेकल मनी के लिए प्रार्थना होता है, मेरा इधर दर्द कर रहा है, मेरा उधर दर्द कर रहा है, चिन्ह चमत्कार चंगाई के लिए प्रार्थना होता है। लेकिन सुसमाचार प्रचार भी करते हैं कई लोग, लेकिन सुसमाचार प्रचार करना है वो तो सबका एक, एक विश्वासी का जिम्मेवारी है, सबका, सबका जिम्मेवारी है, लेकिन उतना काफ़ी नहीं है। सुसमाचार प्रचार करना, प्रभु के बारे में बताना उतना काफ़ी नहीं है। हमने अभी देखा ग्रेट कमीशन, प्रभु का महान आज्ञा क्या है कि चेला बनाओ। और चेला बनाना इतना आसान नहीं है कि आप किसी को हाँ प्रभु तुम पे भी, तुम प्रभु पे विश्वास करो तुम्हें उद्धार मिलेगा, स्वर्ग नरक मिलेगा, वो चेला बनाना नहीं है। चेला बनाना क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। हमारे यहाँ पर क्या होता है कि छोटी गाड़ी जो होती है ना, सुमो जैसा हो गया, सुमो, आ, तो वैसे जो यहाँ से दार्जिलिंग जाता है तो यहाँ पर क्या होता है कि अगर वो जो ड्राइवर होता है वो चेला भी, एक ड्राइवर भी चेला बनाता है हम हमारे इधर। वो कैसे कि वो जो ड्राइवर होता है जो हिल्स में जाता है ना, गाड़ी दार्जिलिंग जाता है, तो वो क्या करता है, अगर, अगर पहले चेला बनाता है, एक कंडक्टर रखता है, उसे पहले गाड़ी डायरेक्ट छूने नहीं दिया जाता।
ओके, तो डायरेक्ट उसे गाड़ी छूने नहीं दिया जाता, पहले उसे कंडक्टर का काम दिया जाता है। वो कंडक्टरिंग का काम करेगा, भाड़ा वाड़ा लेगा, हाँ ये सब करेगा, पैसा सब संभालेगा, भाड़ा मतलब लोगों को इकट्ठा करेगा, आ जाओ आ जाओ आ जाओ इस गाड़ी में आ जाओ। और वो कुछ समय तक वो करेगा, कुछ मही-, महीनों तक करेगा। फिर जब वो उसमें एक्सपीरियंस हो जाएगा कंडक्टरिंग के काम में, उसके बाद में उसे थोड़ा थोड़ा, उसके बाद में भी उसे गाड़ी पूरा नहीं सौंपा जाता, थोड़ा थोड़ा उससे खाली हैंडल थोड़ा कंट्रोल कर, बस थोड़ा थोड़ा साइड में बैठ के ड्राइवर चलाएगा, मतलब ड्राइवर सब क्लच ब्रेक्स वगैरह सब कंट्रोल करेगा, गियर वगैरह सब ड्राइवर करेगा, वो जो गुरु रहे, गुरु है वो करेगा। और जो चेला है ना कंडक्टर, और वो जो कंडक्टर है वो थोड़ा थोड़ा थोड़ा, और डायरेक्ट उसे हिल्स में चलाने नहीं दिया जाएगा, नहीं तो वो सीधा नीचे खाई में डाल देगा ना। तो उसे इस ग्राउंड में सिखाया, सिखाया जाता है पहले। और जब वो सीखता है कितना थप्पड़ खाता है, मैंने देखा है अपनी आंखों से, पटाड़ पटाड़ मारते हैं, सही से चला, क्या कर रहा है ये है, मैंने खुद देखा है। खैर मेरे कहने का ये मतलब है कि जब कोई मसीही प्रभु का सुसमाचार सिखा मतलब देता है, लोगों को बोलता है कि सुसमाचार प्रभु पे विश्वास करो, ये, ये तो खाली हो गया सुसमाचार, ये चेला बनाना नहीं है। लेकिन मुख्य सबसे पहला आज्ञा प्रभु का क्या था, मत्ती 28:16 में, 16-17 से 20 तक पढ़ेंगे तो क्या था कि सबसे पहले चेला बनाओ। और चेला बनाना बिल्कुल ऐसा होता है, जब आप चेला बनाते हो तो बिल्कुल संग संग, साथ में खाना, साथ में इधर जाना, साथ में उधर, साथ में आ, सब कुछ साथ में होना चाहिए। उसे वो हर चीज़ सीखेगा देख देख के, तो वो होता है चेला बनाना। आज बहुत से चर्चों में मैंने खुद देखा है चेला बनाने का, चेला बनाने का काम नहीं हो रहा है। हाँ, कभी-कभी प्रचार करते हैं, कभी-कभी जाके ग्रुप में जाते हैं, प्रचार करते हैं, और वो प्रचार कम, पिकनिक ज़्यादा लगता है उनका। हाँ, वो प्रचार कम होता है, पिकनिक ज़्यादा। क्यों? क्योंकि वो सब खाना वाना सब ले, बना के लेके जाते हैं और प्रचार, प्रचार भी करते हैं साथ में पिकनिक। देखिए, पिकनिक करना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन ज़्यादा जोर पिकनिक में देना, खाने पीने पे देना, कम जोर प्रचार पे देना, ये गलत है। और प्रचार अलग चीज़ है, चेला बनाना अलग चीज़ है। तो आज बहुत से चर्चों में चेला नहीं बनाया जा रहा, साथ साथ में एकदम उन्हें सिखाना है, प्रभु में बढ़ाना है। और इसमें जो चर्च है, चर्च के सारे सदस्य हैं वो मदद करेंगे। कैसे मदद करेंगे? फाइनेंशियली भी मदद करेंगे। उन्हें bible नहीं है, कोई इक्विपमेंट नहीं है, उन्हें, उन्हें इक्विप किया जाएगा, वचन सिखा के इक्विप किया जाएगा। इक्विप का मतलब है उन्हें सामान वगैरह दिया जाएगा, सामान जैसे कि सामान जैसे कि ऐसी किताब दिया जाएगा, पढ़ो इसे, उन्हें, उन्हें सिखाया जाएगा, ये है, इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है, ऐसा ऐसा करके उन्हें बिठा के चेला बनाना। तो आज बहुत से चर्चों में नहीं हो रहा है। खाली चिन्ह चमत्कार का प्रचार, खाली मिरेकल मनी का प्रचार, खाली प्रभु तुम्हें ये देगा, खाली चंगाई, ये प्रभु का महान आज्ञा नहीं है। तो ये पहला कारण है, चर्च फेल हो रहा है प्रभु का मिशन का काम करने में। यानी प्रभु का लक्ष्य पूरा करने में। और 14 कारण है। एक कारण समझाने में इतना टाइम चला गया, तो सोचिए और 14 कारण है। तो इस शायद मुझे लग रहा है इसके लिए मुझे अलग-अलग वीडियो बनाना पड़ेगा। दूसरा कारण मैं आपको बताऊंगा अगली वीडियो में, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा है और लोगों के पास इतना डाटा नहीं है। डाटा तो छोड़ दो, लोग परमेश्वर का वीडियो देखना उन्हें अच्छा नहीं लगता। मैं देखता हूँ मेरे जो सही शिक्षा वाले वीडियोज़ हैं उसमें व्यूज़ ही नहीं आते, लेकिन मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये मेरा कर्तव्य है जो मैं पूरा करूँगा, क्योंकि प्रभु के सामने मैं ऐसा सिर झुका के नहीं रहना चाहता। सिर उठा के, प्रभु मैंने किया है आपका काम, लोगों ने नहीं सुना तो इस-, इसमें मेरी गलती नहीं है। खैर, तो अभी और 14 कारण है, इतना लंबा वीडियो हो चुका है, वीडियो के पार्ट्स बनाऊंगा, ठीक है। तो ये पहला पार्ट है, First part of 15 reasons the church has failed in missions. मिलते हैं अगले वीडियो में। प्रभु यीशु मसीह आप सबको आशीष दे। तब तक के लिए जय मसीह। ये मानसी कितना हल्ला कर रही है। मानसी, मानसी जय मसीह बोलो, जय मसीह, हाथ जोड़ के जय जय मसीह मानसी। चलो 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 जल्दी जल्दी हाथ जोड़ के जय मसीह बना। ओह जय मसीह मानसी, जय जय मसीह। ये कितनी छोटी थी ना जब मैंने आ, पहला वीडियो बनाया था। वो वीडियो मैं देखता हूँ तो कैसा लगता है, कितना छोटी थी, इतने बड़ा हो गए। चलो जय मसीह, जय मसीह।